नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 40 सी यानी कार्यपत्रक संख्या 40 सी को। यह आपकी 11 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस आसान सी वर्कशीट में हम व्याकरण में बात करेंगे पद परिचय की। पद परिचय क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, इसकी पहचान क्या होती है, ये सब कुछ हम आज की इस आसान सी वर्कशीट में समझने वाले हैं। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। तो यहाँ पे पद परिचय को सबसे पहले हमें समझना कि है क्या। तो पद परिचय में दो शब्द हैं, एक पद है, दूसरा परिचय। सबसे पहले हम परिचय को समझेंगे। परिचय जो शब्द है वो आपने कई बार सुना होगा, कई बार आपने पढ़ा होगा, हिंदी में नहीं तो इंग्लिश में जरूर आपने इसको यूज किया होगा। जैसे आप नई क्लास में जाते हो या नए स्कूल में जाते हो या फिर आपका जो नया टीचर आता है वो कई बार आपको आते ही बोलता है कि अपना इंट्रोडक्शन दीजिए या अपना इंट्रो दीजिए। इंट्रोडक्शन, इंट्रो, यही तो परिचय होता है। आप क्या बताते हो? आप अपने बारे में बताते हो, आपका नाम क्या, आप कहाँ से आते हो, आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, आपकी हॉबीज़ क्या है, वो आपका इंट्रोडक्शन हो जाता है, वो आपका परिचय हो जाता है। ये परिचय आपका हो सकता है, किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसी वस्तु का हो सकता है, किसी घटना का हो सकता है, यानी उसके बारे में सूचना देना वो आपका परिचय कहलाता है। यहाँ पर बात की गई पद परिचय की। अब यहाँ पे परिचय तो ठीक है, समझ में आ गया। अब ये पद क्या होता है, तो यहाँ पहले हम एक एग्जाम्पल देखते हैं परिचय का। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया, एक स्टूडेंट है, विद्यार्थी है क्षितिज, वो अपना परिचय दे रहा है कि मेरा नाम क्षितिज है, ठीक, मैं दिल्ली में रहता हूँ, मैं शारदा सर्वोदय विद्यालय में पढ़ता हूँ, मुझे खेलना बहुत अच्छा लगता है। तो ये क्या हो गया, ये यहाँ पर क्षितिज का परिचय हो गया। अब जो क्षितिज ने अपना परिचय दिया वो किस में दिया, यहाँ पे कुछ वाक्यों में दिया। वाक्य क्या होता है, सार्थक शब्दों का एक समूह होता है, उसको हम वाक्य बोलते हैं। ओके, अब इसमें पद क्या है, यहीं पे पद हमें जो वाक्य में शब्द प्रयोग में लेकर के आते हैं, वाक्य में जितने भी हम शब्द प्रयोग में लाते हैं उनको ही पद कहते हैं। जैसे मेरा ये पद है, नाम पद है, क्षितिज पद है और है ये भी पद है, ठीक, ये क्या है, ये पद है। यानी कि वाक्य में जितने भी शब्द हम प्रयोग में लाते हैं उनका परिचय देना, उसे हम पद परिचय कहेंगे। यानी कि शब्दों का परिचय देना। वाक्य में जैसे जितने भी शब्द हैं, इसमें बताना कि मेरा क्या है, ये संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्रिया है, क्या है। यहाँ पे नाम क्या है, संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्या है, क्षितिज क्या है। तो ये हम एक एक शब्द का जब परिचय देंगे तो ये पद परिचय कहलाएगा। इसको आप शब्द परिचय भी कह सकते हैं, इसको आप पद व्याख्या भी कह सकते हैं, इसको आप पदान्वय भी कह सकते हैं, यही कई नामों से आप इसको जान सकते हो। तो दोनों चीज़ समझ में आ गई ना कि परिचय मतलब किसी के बारे में सूचना देना, और पद परिचय का अर्थ होता है कि एक वाक्य में जितने भी शब्द हम प्रयोग में लेकर के आते हैं उनको पद कहते हैं, और उन पदों के बारे में सूचना देना, उनका परिचय देना कि वो क्या है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक क्या है, वो हमारा पद परिचय कहलाएगा। क्लियर? तो ये चीज़ तो आप कभी नहीं भूलने वाले कि पद परिचय क्या होता है, बिल्कुल आसान तरीके से आप समझ गए होंगे। अब हमें इसको थोड़ा सा और समझना है कि पद परिचय को हम कैसे पहचान बनती है, इसकी किस तरीके से पहचान सकते हैं और इसके लिए क्या-क्या शर्तें होती हैं। कि वाक्य में जो प्रयुक्त शब्द होता है वह जब पद बन जाता है तब इसी पद का पूर्ण परिचय व्याकरण, जो व्याकरण का ज्ञान है उसके आधार पर दिया जाता है, तो उसे हम बोलते हैं पद परिचय। यानी कि पद कब बनेगा वो शब्द? जब वो वाक्य में प्रयोग में लाया गया। ओके, वाक्य में जब उस शब्द को हमने प्रयोग में लाया तो वो बन गया पद, उसको हम बोल सकते हैं पद। अब पद को व्याकरण के अनुसार परिचय देना कि वो संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है, क्रिया विशेषण है, समुच्चय बोधक है, योजक है, क्या है वो, तो वो पद परिचय कहलाएगा। अब व्याकरण के ज्ञान के अनुसार का क्या अर्थ है कि वाक्य में उस पद की स्थिति बताना कि उसका लिंग क्या है, उसका वचन क्या है, वो एक वचन है, बहुवचन है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, वो कारक कौन सा है, ओके, या अन्य पदों के साथ उसका संबंध क्या है, ये सब कुछ हम जब बताएंगे तो हमारा पद परिचय हो जाएगा। इसके लिए हमें क्या क्या पता होना चाहिए कि पद का परिचय अगर सबसे पहले हमें देना है तो उसके लिए हमें संज्ञा पता होना चाहिए, हमें सर्वनाम पता होना चाहिए, विशेषण, कारक और इसके साथ साथ जो अवयव है, लिंग, क्रिया, वचन, इन सभी का ज्ञान होना चाहिए, तभी हम बता पाएंगे कि ये संज्ञा है या नहीं है। कैसे बता पाएंगे? अगर हमें संज्ञा नहीं पता तो हम कैसे बता पाएंगे? अगर हमें पता ही नहीं कि सर्वनाम क्या होते हैं तो हम कैसे बता पाएंगे कि सर्वनाम है या फिर नहीं है? तो इन सब का ज्ञान होना जरूरी है, यानी कि जब हमें पूरी व्याकरण अच्छे से पता हो हिंदी की, तभी जा करके हम पद परिचय दे पाएंगे। यानी पद परिचय जो आपके एग्जाम में इस बार आने वाला है, आसान नहीं है उतना, उनके लिए आसान है जिन्होंने व्याकरण को किया। जंप नहीं मार सकते, यहाँ पे तुक्के नहीं मार सकते आप, आपको इन सबको समझना पड़ेगा, तब जाकर के आप अच्छे से पद परिचय आप दे सकते हो। पद परिचय देते समय आवश्यक बातों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। जैसे यदि इन बातों पर ध्यान रखा जाएगा तो पद परिचय देना हमारा आसान हो जाएगा, यानी कि पहले हमें इन सभी चीज़ों को समझना पड़ेगा। पद परिचय है, इसमें प्रयोग के आधार पर आठ प्रकार के पद होते हैं, जैसे ये संज्ञा हो सकते हैं, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मय बोधक, यानी कि ये आठ इसके भेद होते हैं। तो अच्छे से याद रखिए कि पद के कितने भेद होते हैं या कितने प्रकार होते हैं, आठ प्रकार होते हैं, यानी कि ये आठ सूचनाएं हम देते हैं जब किसी वाक्य में पद परिचय पूछा जाता है। क्लियर? अब इसमें सभी जो पद हैं इनके परिचय संक्षिप्त दृष्टि से उनको मुख्य तौर पे हम दो भागों में बांट सकते हैं, यानी कि ये जो आठ भेद हैं, आठ भेदों को कितने भागों में बांट सकते हैं? इनको हम बांट सकते हैं इन आठ भेदों को दो भागों में। एक तो हो गए विकारी और दूसरे हो गए अविकारी। विकारी और अविकारी दो प्रकार के हो गए। अब इसमें जो लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण पदों में जो विकार पैदा होता है उसे हम बोलते हैं विकारी शब्द। समझ में आया कुछ? नहीं आया होगा कि जैसे कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनमें लिंग के अनुसार या फिर वचन के अनुसार कि वो एक वचन या बहुवचन है, या पुरुष के अनुसार या कारक के अनुसार बदलाव होते हैं। जैसे लड़की खाना खाती है, लड़का खाना खाता है। अब खाती है, खाता है, बदल गया ना, किसके अनुसार बदला? लिंग के अनुसार। तो यहाँ पे खाती है, खाता है क्या है? ये विकारी शब्द है। ओके, बच्चा खेलता है, बच्चे खेलते हैं, खेलता है, खेलते हैं, ये क्या है? ये विकारी शब्द है। यानी कि इसमें विकारी शब्द कौन से होते हैं? जो संज्ञा होता है, जो सर्वनाम होता है, जो विशेषण होता है, जो क्रिया होता है। ये पहले वाले जो चार होते हैं इनमें बदलाव आ जाता है लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार या फिर पुरुष के अनुसार या कारक के अनुसार बदलाव आता है, तो इनको बोलते हैं हम विकारी शब्द।
विकार का मतलब होता है बदलाव आना। ओके, जैसे वह अच्छा नाचती है और लड़का होगा तो वह अच्छा नाचता है। अब देखिए लिंग बदला तो वहां पे नाचती है और नाचता बदल गया। ऐसे ही वे नाचते हैं, वह नाचता है, यहाँ पे बदल गया, बदल गया। तो ये विकारी शब्द कहलाएंगे जो लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार या पुरुष के अनुसार या कारक के अनुसार बदल जाते हैं। और कौन से बदलते हैं? ये चार बदलते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया बदलते हैं। यानी ये आपके विकारी जो शब्द हैं उनके चार भेद हो जाते हैं। क्लियर। उसके बाद दूसरा है अविकारी शब्द। अविकारी शब्द कौन से होते हैं? वो शब्द जिनका लिंग, वचन, काल, पुरुष इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उनको बोलते हैं अविकारी शब्द। जैसे प्रातःकाल, धीरे धीरे, शाबाश, जबकि, इनका कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना। शाबाश बेटा, आप शाबाश बेटा, शाबाश बेटी बोले कोई फर्क नहीं पड़ेगा, शाबाश वहीं रहेगा। वह तेज तेज चलता है, वह तेज तेज चलती है, तो तेज तेज जो शब्द है उसका कोई फर्क नहीं पड़ा, चाहे वो एक हो चाहे दो हो, वो तेज तेज ही रहेगा। ये अविकारी शब्द रहेंगे, यानी कि लिंग वचन के अनुसार इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, तो उसको हम अविकारी कहेंगे। जिसमें बदलाव हो जाता है लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, तो उनको हम बोलें विकारी शब्द। तो इसमें से जो क्रिया विशेषण होती है, जैसे तेज तेज चलता है, धीरे धीरे चलता है, ओके, या इसमें जो समुच्चय बोधक होते हैं, समुच्चय बोधक कौन से होते हैं? जैसे और, तथा, या जो जोड़ते हैं दो शब्दों को, ओके, वो हैं, या संबंध बोधक जो संबंध बताते हैं आपस में, ओके, और या फिर विषयमयी बोधक जो हम प्रयोग में लाते हैं, उनमें कोई बदलाव नहीं होता, यानी ये अविकारी होते हैं। यानी कि जो चार भेद होते हैं ये अविकारिक होते हैं। पहले चार भेद हैं वो विकारिक होते हैं। विकारिक होते हैं उसमें बदलाव आता है लिंग वचन के अनुसार, कारक पुरुष के अनुसार, जबकि अविकारी में कुछ भी हो जाए वो सेम ही रहेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं आता। क्लियर। तो ये हमने समझ लिया कि यहाँ पर पद परिचय क्या होता है, कैसे दिया जाता है, इसमें विकारी कौन से होते हैं और अविकारी शब्द कौन से होते हैं। अब यहाँ पर हमें कुछ आसान से प्रश्न दिए गए हैं जिनको हमें हल करना है। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि वाक्य में प्रयुक्त शब्द क्या कहलाते हैं। पहला है उन्हें शब्द ही बोलते हैं, दूसरा उन्हें पद बोलते हैं, तीसरा उन्हें वर्ण बोलते हैं, चौथा उन्हें पदान्वय बोलते हैं। तो इसमें सही जो आपका विकल्प रहेगा वो ख रहेगा, उन्हें पद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पद बोलते हैं। तो ख आपका सही विकल्प रहेगा, करेक्ट आंसर रहेगा। दूसरा सेकंड आपका क्वेश्चन दिया गया, पद परिचय के स्थान पर अन्य शब्द प्रयोग होते हैं, यानी कि पद परिचय को और क्या कह सकते हैं। पहला है पद व्याख्या कह सकते हैं, दूसरा इसे पदान्वय कह सकते हैं, तीसरा क और ख दोनों कह सकते हैं, और घ कोई नहीं। तो इसमें सही विकल्प आपका ग हो जाएगा। इन्हें पद व्याख्या भी कह सकते हैं और इसे हम पदान्वय भी कह सकते हैं। क्लियर। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, हालांकि नंबरिंग यहाँ पे दो ही की गई, ये तीसरा रहेगा। थर्ड आपका प्रश्न दिया गया कि पद परिचय का आधार क्या होता है, किस आधार पर हम पद परिचय देते हैं। ओके, पहला शब्द के आधार पर देते हैं, दूसरा हम भाषा के आधार पर देते हैं, तीसरा हम व्याकरणिक आधार पर देते हैं, चौथा हम आर्थिक आधार पर देते हैं। तो इसमें सही आपका विकल्प रहेगा वो रहेगा व्याकरणिक, यानी व्याकरण के आधार पर हम पद का परिचय देते हैं कि उस पद में जो वाक्य में जो पद प्रयोग में लाए गए हैं वो क्या है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, या योजक क्या है वो हमें बताना होता है। ओके, ये पहले आपके तीन प्रश्न थे, एक बार फिर से देख लीजिए। पहला जो आपका प्रश्न रहेगा इसमें आपका सही जो आंसर रहेगा वो रहेगा ख, पद होता है, जो वाक्य में प्रयुक्त शब्द होते हैं उनको पद कहते हैं। दूसरा है इसमें ग रहेगा, क और ख दोनों, यानी कि पद परिचय को हम पद व्याख्या पदान्वय भी कह सकते हैं। और तीसरा पद परिचय का आधार है वो व्याकरणिक होता है, यानी व्याकरण होता है, तो ग आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद चौथा हमें प्रश्न दिया गया, पद प्रयोग के आधार पर पद कितने प्रकार के होते हैं ये हमें बताना है, और एक हमें एक्टिविटी दी गई, चलिए इनको भी सॉल्व करते हैं। तो पहले हमें दिए गए कि प्रयोग के आधार पर पद कितने प्रकार के होते हैं। तो प्रयोग के आधार पर पद है वो आठ प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विषमय बोधक। ओके, ये होते हैं आठ प्रकार के पद, ठीक, प्रयोग के आधार पर। उसके बाद दूसरा जो हमारा प्रश्न पूछा गया, दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया कि विकारी और अविकारी शब्दों के अंतर्गत उनके भेदों के नाम लिखिए। हालांकि आप इसको शॉर्ट में लिख सकते हो, लेकिन मैंने थोड़ा समझाने के लिए थोड़ा सा डिटेल में दिया कि विकारी और अविकारी शब्द है उनके कितने भेद होते हैं। तो विकारी शब्द कौन से होते हैं? जिन शब्दों का रूप परिवर्तन होता रहता है वे विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे कुत्ता, कुत्ते बदल गए ना, बहुवचन होते ही बदल गया। ऐसे कुत्तों हो गया, ओके। ऐसे मैं, मुझे हो गया, हमें अच्छा लगा, ओके। अच्छा खाता है, खाती है हो गया, खाते हो गया, बदल गए ना। वन जो वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार इनमें बदलाव आता है। तो जो शब्द लिंग वचन के अनुसार बदलते हैं उनको विकारी शब्द बोलते हैं। विकारी शब्द के चार भेद होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, ठीक। अब अविकारी शब्द कौन से होते हैं? जिन शब्दों के रूप में कभी कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द बोलते हैं। अविकारी शब्द के चार भेद होते हैं, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विषमय बोधक। ओके, तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।